Good evening everyone. आज करते हैं piercing and sucking mouth parts. तुम्हें पता है कि जो माउथ पार्ट्स हैं they are based on the food type, right. जिस एनिमल जिस तरह के फूड पर डिपेंड करता है उसके माउथ पार्ट्स भी उसी तरह से मॉडिफाइड है। अब तुम्हें पता है मॉस्किटो है, बग्स है, they feed on liquid food material, right. For liquid food material they have to inject their mouth parts into the skin और into the, you can say, epidermis of the plant, right. Pierce करके they take in, uh, take out the liquid. इसीलिए इनके माउथ पार्ट्स को हम कहते हैं piercing and sucking mouth part. Piercing और सकिंग माउथ पार्ट्स काफ़ी कॉमन है बग्स में, मॉस्किटो में, फ्लीज में, राइट, स्केल इंसेक्ट है या कुछ फ्लाइज हैं एक्सेट्रा, इन सब में काफ़ी कॉमन है। तो अभी हम देखते हैं piercing and sucking type of mouth parts in mosquito. इस तरह के, अ, piercing and sucking mouth parts को dipterous, uh, piercing and sucking mouth parts भी बोलते हैं, ठीक है। तुम्हें पता है मॉस्किटो में जो मेल, अ, है, अ, फीमेल मॉस्क-, एनोफिल, अ, मॉस्किटो है वो जो है, अ, उसका जो होस्ट होता है वो ह्यूमन होता है, राइट। और ह्यूमन की, अ, स्किन में वो पियर्स करके, अ, ब्लड सक करती है, राइट। यानी कि उसका फूड क्या है, ब्लड ऑफ ह्यूमन। इसी तरह जो मेल मॉस्किटो है it feeds on the cell sap of the plant, right. अगर हम आपको दिखाएँ mosquito, if you see, just a minute, ये देखो, कैन you see ये किस तरह से जो मॉस्किटो, अ, स्किन को पियर्स करके पियर्स कर रहा है and it is taking up the liquid. और ये जो अब इन, अब इन माउथ पार्ट्स को हम स्टडी करते हैं किस तरह से वो मॉडिफाइड है। तुम्हें पता है कि जो बेसिक माउथ पार्ट्स है, ये है, ये मैंने पिक्चर इसलिए दिखाई है ताकि तुम्हारे दिमाग में रहे कि जो बेसिक माउथ पार्ट्स हैं वो इस तरह के होते हैं। देखो लेब्रम किस शेप का है, राइट, ये मैंडिबल साइड में किस शेप के हैं, नॉर्मल जो बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप, ये हाइपोफेरिंक्स और टंग है, ये maxilla, labium, this is another part of another you know pair of maxilla. तो ये just keep in mind the basic type of mouth parts, ठीक है। अब क्योंकि, अ, मॉस्किटो में जो दे हैव टू पियर्स, उनको पियर्स करना स्किन के थ्रू या प्लांट टिश्यू के थ्रू, तो इसमें जो सबसे ज़्यादा मॉडिफिकेशन चेंजेस हैं वो ये है कि जो मैंडिबल है और जो मैक्सिला है ये जो है मॉडिफाई हो गए एक निडल लाइक ऑर्गन में, जिसको कहते हैं स्टाइलेट। ये देखो आप, ये मैक्सिला कैन you see किस तरह से इसका लोअर एंड जो है वो, अ, अ, पॉइंटेड है। इसी तरह से ये आप देखो मैंडिबल, मैंडिबल का भी लोअर एंड जो है वो इस तरह से पॉइंटेड है ताकि वो इजीली जो है टिश्यू के थ्रू पेनिट्रेट कर ले, ठीक है। अब यानी कि how many stylets are there, there are four stylets, दो मैंडिबल एंड दो मैक्सिला। अब इन स्टाइलेट्स को कवर करके कौन रखता है ऊपर से, that is labrum.
अब आप देखो, ये देखो, ये है लेब्रम। लेब्रम जो है पियर्स करने में हेल्प तो नहीं करता, बट लेब्रम क्या करता है, ये कैन you see, ये, ये जो है this is whole is labrum. Just minute मैं डब कर देती हूँ। तो मैं जस्ट बता रही हूँ कि ये जो है, ये पार्ट जो है ये लेब्रम का है। अगर हम लेब्रम का सेक्शन लें तो ऊपर से ना it will look something like this, इस तरह से ये वेंट्रली जो है कर्व्ड है, ठीक है। तो इसका पियर्स कर, करने में तो कोई रोल नहीं है, बट ये क्या करेगा, इस तरह से वेंट्रली जो है ये डिप्रेशन है, और इसमें जो है इसके अंदर if you see lies the stylets. Now this was about labrum, mandible और मैक्सिला हो गया। अब आता है लेबियम। लेबियम जो है, can you see this broad portion, this portion, this whole portion, this is modified labium. Labium के एंड में आप देखो इस तरह से you know broadened structure है जिनको कहते हैं लेबलम, और ये फीलर्स का भी काम करते हैं। ये जो है होस्ट की बॉडी को, पार्ट को लोकेट करते हैं कि that yes this is the suitable site for penetration. अगर हम इसका सेक्शन लें, यानी कि और लेबलम, लेबलम जो है इस तरह से डॉर्सली जो है वो ग्रूव्ड है। ये देखो, ये, ये लेब, लेब, ये ले, लेबियम है जो कि डॉर्सली ग्रूव्ड है, ये लेब्रम है जो कि वेंट्रली ग्रूव्ड है। और इनके अंदर क्या लाई करते हैं, इनके अंदर लाई करते हैं ये स्टाइलेट्स प्लस हाइपोफेरिंक्स। हो गए ना सारे पार्ट कवर, लेब्रम कवर्ड हो गया, ये लेबियम है, दो मैंडिबल, दो मैक्सिला और वन हाइपोफेरिंक्स। हाइपोफेरिंक्स क्या है, ये देखो, ये हाइपोफेरिंक्स है। हाइपोफेरिंक्स इफ यू सी इस तरह से रिबन लाइक स्ट्रक्चर है और it carries salivary duct with it, यानी कि इसमें एक सलाइवरी डक्ट है या सलाइवरी चैनल है। और क्या होता है कि सलाइवा में होता है एंटीकोएगुलेंट, तो जब इंसेक्ट जो है ब्लड सक करता है ना, तो पहले एंटीकोएगुलेंट रिलीज करता है ताकि ब्लड जो है क्लॉट ना हो और कंटिन्यूसली बॉडी एनिमल जो उसे सक करता रहे, राइट। तो ये देखो, ये इसके माउथ पार्ट है। यदि हम इसे माउथ पार्ट्स का हम एक सेक्शन लें ना यहाँ से, they will look something like this. ये देखो, कैन यू सी, ये जो पोर्शन है पूरा, this is lab, this whole portion is labium. ये देखो, ये पूरा लेबियम है, ठीक है ना। और ये जो पोर्शन है, this is, this whole is labrum, upper lip. देखा ये, तो ये जो लेब्रम है ये वेंट्रली ग्रूव्ड है, लेबियम जो है डॉर्सली ग्रूव्ड है, ठीक है। अब लेब्रम की बेस पर अगर आप देखोगे तो ये देखो, ये जो है This is maxilla, these are two mandibles, और इनके बीच में जो है क्या है, हाइपोफेरिंग्स है, और ये बीच में जो है सलाइवरी चैनल है, सलाइवरी डक्ट है। अब जो लेब्रम का अपर पोर्शन है और यहाँ पर जो स्टाइलेट्स क्लोजली प्लेस्ड हैं या हाइपोफेरिंग्स क्लोजली प्लेस्ड है, तो ये बनाते हैं क्या, फूड चैनल। और फूड क्या होगा कि मैंडिबल और मैक्सिला तो पियर्स करेंगे और सलाइवरी चैनल सलाइवा रिलीज करेगी, और उसके बाद पियर्स करने के बाद ब्लड कौन सक करेगा, blood will be sucked through this capillary tube known as food channel formed by labrum. ये लेब्रम है, and on the lower side stylets and hypopharynx, right. तो इस तरह से जो ये पार्ट्स जो हैं आ, काम करते हैं। और जब rest, when when they are at rest, तो क्या होता है, ये सारे पार्ट जो है इस तरह एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं and they are rolled up. ये देखो, मैं तुम्हें पिक्चर दिखाती हूँ क्या होता है। If you see, ये देखो ये सारे पार्ट्स देखो, ये ये तो है क्या है, this is labium lower lip, this is labium upper lip, and these are the stylets. ये देखो ये स्टाइलेट्स और इनमें कहीं हाइपोफेरिंग्स भी होगी। ये देखो, ये देखो, can you see in this diagram. यहाँ पर आप देखो कि किस तरह से ये, ये तो है लेबियम, this is labium, और ये देखो ग्रूव दिखाई दे रहा है, ये ग्रूव है जिसमें कि ये सारे जो उसके पेनिट्रेटिंग ऑर्गन्स जो हैं वो रेस्ट करते हैं। और ये आगे वाले जो लेबलम है ये first they find the suitable site, once the suitable site is found these stylets are pierced. ये देखो ये ब्लड वेसल है from where they suck up the blood, right. So this, uh, this is there in the, uh, you know mouth parts of female mosquito, right. Mosquito के माउथ पार्ट्स में if you see this labium, labium में जो, uh, ये जो दो लोब्स हैं जिन, इन, जिनको हम लेबलम कहते हैं, labium along with the labellum is also called proboscis, right. ये मैं ऐड करना चाहती थी। Now we come to piercing and sucking mouth parts in bed bug, क्योंकि बेड बग जो है ऑर्डर हेमिप्टेरा को बिलोंग करता है, इसीलिए इनको हम hemipterous type of piercing and sucking mouth parts भी बोलते हैं। मैं तुम्हें दिखाती हूँ, बेड बग जो है बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है इसका, hemipterous type of mouth parts का PIERCING एंड SUCKING टाइप। ये देखो, can you see picture of bed bug, जिसको हम हिंदी में खटमल भी बोलते हैं, राइट। ये जो है एक्टोपैरासाइट है ह्यूमन का। ये देखो, अगर हम इसके, आ, उसको वेंट्रल साइड से देखें, ये mouth parts, can you see this part. मैं एक बार थोड़ा सा वाइट कलर से करती हूँ ताकि क्लियर हो। ये, ये जो पार्ट जो है या देखो ये पार्ट्स, ये देखो, ये, ये दिखाई दे रहा है, बीच में ग्रूव है। Can you see these pointed parts? ये देखो, ये भी देखो इस तरह से, ये ऑल्सो, राइट। तो इसके माउथ पार्ट्स, क्योंकि बेड बग भी अगेन किस पे ब्लड, अ, फीड करता है, ह्यूमन ब्लड पर ना, तो ये पहले उस, उसकी स्किन के थ्रू पियर्स करेगा, then after piercing it will suck the blood up. ठीक है, अगर हम इसके माउथ पार्ट्स को स्टडी करें, ये देखो, these are the mouth parts of bed bug. इसमें आप देखो अगेन जो पियर्स और सक करते हैं उसमें मैंडिबल और मैक्सिला जो है वो ज़्यादा डेवलप्ड होते हैं। तो मैंडिबल और मैक्सिला यहाँ पर क्या है, स्टाइलेट्स बना रहे हैं, राइट। अब सबसे, या फिर हम वन बाय वन, सबसे ऊपर जो है माउथ पार्ट्स में क्या होता है, लेब्रम। लेब्रम आप देखो केवल जो है you can say mouth part की बेस पर प्रेजेंट है इस तरह से। Can you see this portion? इस तरह से केवल बेस पर ही प्रेजेंट है, इतना ज़्यादा, अ, ये कोई, अ, डेवलप नहीं है या कोई मॉडिफाइड नहीं है। ठीक है, लेब्रम के बाद आते हैं मैंडिबल्स। ये देखो, ये दोनों मैंडिबल्स जो है इस तरह से, अ, just a minute, they are forming stylet, और इसी तरह दोनों मैक्सिला भी स्टाइलेट्स बना रहे। ठीक है, मैंडिबल भी ओवर हो गया, मैक्सिला भी ओवर हो गया। फिर आता है लेबियम। लेबियम आप देखो किस तरह से ये थ्री सेगमेंटेड लेब, अ, है लेबियम, और ये डॉर्सली ग्रूव्ड है। ये देखो, ये ग्रूव दिखाई दे रहा है, डॉर्सली जो ग्रूव्ड है, और ये ग्रूव किसके लिए, to place the stylets when they are not in use. उसके बाद आता है, अ, लेबियम के बाद कम्स हाइपोफेरिंग्स। यहाँ पर हाइपोफेरिंग्स भी जो है केवल यहाँ तक ही लिमिटेड होती है, यानी कि, अ, समवेयर जो है बेस तक ही रहती है, beneath the, uh, labrum, uh, uh, it is, it is not much modified. अब अगर हम सेक्शन ले, uh, इसका, तो you will find, ये देखो लेब्रम जो है जस्ट ऊपर एक बेस पर ही प्रेजेंट है, इतना कोई रोल मॉडिफाइड नहीं है। But labium, if you see labium, labium को हम प्रोबोसिस भी बोलते हैं, हेयर ऑल्सो हम इसको प्रो-, प्रोबोसिस आप देखो किस तरह से ये डॉर्सली ग्रूव्ड है, हेयरी भी होता है, जैसे वहाँ पे हेयर है ना, यहाँ पर भी हेयरी है। अब आप देखो इस ग्रूव में क्या क्या लाई कर रहा है। इनर साइड अगर आप देखो तो ये है मैक्सिला, मैं येलो कलर से ये मैक्सिला, और मैक्सिला आप देखो मैग-, मै-, जो मैक्सिला जो है पॉइंटेड है अंदर की तरफ, दो, और दोनों मैक्सिला मिला के दो चैनल एनक्लोज करते हैं, जिसको बोलते हैं फूड चैनल और लोअर चैनल को बोलते हैं सलाइवरी चैनल। ये देखो एक बार फिर से आप ध्यान से देख लो कि मैक्सिला जो है किस तरह से, आ, अंदर की तरफ पॉइंटेड है और it encloses two channel, first is food channel and another channel is salivary channel. Salivary channel से ये सलाइवा रिलीज करते हैं, फूड चैनल से ये फूड को सक करते हैं, और आउटर साइड जो है क्या है प्रेजेंट है, ये है मैंडिबल प्रेजेंट।
ठीक है। So this way if you see in case of piercing and sucking, stylets are nothing but modified mandible and maxilla which pierce through the skin of the host or the plant tissue. The, this is all in piercing and sucking type of.